नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल, आप देख रहे हैं Target is possible. दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट की ओरिजिनल CD हो या फिर किसी भी तरह का DVD हो जिसमें विंडो के सॉफ्टवेयर हो, उसे आप लोग अपने पीसी में ISO file में कैसे कन्वर्ट करेंगे या फिर कॉपी करके किसी और पेन ड्राइव में या फिर पीसी में ट्रांसफ़र करेंगे। इस CD को कैसे कॉपी करना है इसके संबंधित पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। अगर आपके भी पास विंडो सेवन की ओरिजिनल CD हो, इसके अंदर की ISO file को कैसे आप लोग कॉपी करके अपने पीसी में या फिर अपने पेन ड्राइव में रखेंगे, ये पूरी जानकारी होगी इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप लोगों को भी ऐसा करना हो तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक स्टेप बाय स्टेप जरूर वॉच कीजिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी नए यूजर से करूंगा गुजारिश, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे रेड कलर का सब्सक्राइब रंग का बटन दिख रहा है, आप लोग को यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना है। साथ ही साथ बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के अपडेट आप लोगों को लगातार मिलते रहें। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग गूगल ओपन कर लीजिए और गूगल ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे टाइप करना है I M G burn. जैसे ही आप लोग I M G burn open करेंगे, आपके सामने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ जाएगी। आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आप लोग को यहाँ पे देखेंगे provide by I M G burn वाले इस लिंक पे क्लिक करके इस सेटअप को डाउनलोड कर लेना है। ये तीन एम बी से ज़्यादा नहीं है, तीन एम बी की सॉफ्टवेयर है। आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे मैं ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर लिया हूँ, जो कि तीन एम बी की सॉफ्टवेयर है। आप लोगों को इसे अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। पीसी में इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इससे, इससे पहले दोस्तों आप लोग देखेंगे मैं यहाँ पे विंडो सेवन की ओरिजिनल CD अपने पीसी में या फिर अपने लैपटॉप में अटैच कर दिया हूँ। यहाँ पे शो हो रहा है। इसी फाइल को मुझे अपने पीसी में रखना है ISO file के रूप में, ताकि मैं फ्यूचर में किसी पेन ड्राइव या फिर CD को bootable बनाऊं तो वहां पे ISO file की आवश्यकता होती है, तो वहां पे मैं इस ओरिजिनल फाइल को बूट कर सकता हूं। या फिर सिस्टम को मुझे फॉर्मेट करना हो या फिर CD किसी कारणवश क्रैश हो गई या फिर टूट गई तो उसका डेटा मेरे पास पहले से उपलब्ध होगा। तो चलिए हम लोग इस सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेते हैं। लोग देखेंगे कि ये सॉफ्टवेयर ओपन हो गया। दोस्तों इस सॉफ्टवेयर से DVD से ISO file बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीका दिया गया है। अगर आप लोगों को CD बर्न करना हो तो यहाँ पे क्लिक करना होगा, या फिर आप, आपके पास फाइल हो ISO file, उसे फोल्डर में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा। लेकिन हम लोगों को क्या करना है कि इस DVD के DVD file में से कॉपी करके ISO file बनानी है, तो हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। लोग जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मे-, मेरा यहाँ पे DVD जो कि ओरिजिनल DVD है वे ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि मुझे ISO file कहाँ पे लेनी है, तो मैं इसे सिंपल सा डेस्कटॉप पे ही लूँगा।
तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप, यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लिया और इसे डेस्कटॉप पे मैं सेव कर दे रहा हूँ। उससे पहले अगर आप चाहें तो यहाँ पे इस फाइल का नाम भी दे सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे इसका नाम दे दे रहा हूँ विंडो सेवन, और यहाँ पे आईएसओ फॉर्मेट में ही ये सेव होगा। तो मैं यहाँ पे सेव कर दे रहा हूँ, जो कि डेस्कटॉप पे इसका iso file बनेगा DVD से कॉपी होकर। तो यहाँ पे सिंपल से मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगा तो यहाँ पे देखेंगे उसमें से कॉपी होना स्टार्ट हो गया। आपकी जो सीडी होगी वे रफ्तार उसकी बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे उस, क्योंकि यहाँ पे वे कॉपी होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे देखेंगे फोल्डर भी बन गया और उस फोल्डर में कॉपी होना शुरू हो गया है। दोस्तों इस प्रोसेस में कम से कम 10 या 15 मिनट लगेंगे, इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पे पॉज कर देता हूँ ताकि वीडियो काफ़ी लंबा ना हो। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो दोस्तों मैं आगे की प्रोसेस आप लोगों को बताता हूँ। दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखेंगे मेरी iso file तैयार हो गई, जो कि मैं CD से कॉपी किया हूँ। दोस्तों मैं चाहूँ तो इस iso file से किसी भी CD या फिर पेन ड्राइव को bootable बना सकता हूँ। तो यहाँ पे इस फाइल की साइज़ भी देख सकते हैं three point six nine G B है। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से किसी भी विंडो CD से iso file को कॉपी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा वीडियो के माध्यम से कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके संबंधित और भी कोई जानकारी लेनी हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।